अगर आप 5 साल की LLB करना चाते हैं, आपने 12 पास की है किसी भी रिकॉगनाइज बूर्ड से, या फिर आपने 10 वी के बाद डिप्लोमा किया है, तो आप कर सकते हैं, या फिर 3 साल की LLB आप करना चाते हैं, आपने ग्रेजूशन कंप्लीट की है, या फिर अपने मास्टर्स कंप्लीट की है, और मान लीजिए कि ग्रेजूशन में आपके 45% मार्क्स नहीं है, क्योंकि LLB करने के लिए 45% मार्क्स मिनिमम होने ही चाहिए, दोस्तों आप कोई भी किसी भी तरह की डिटेल्स लेना चाते हैं, इंक्वारी करना चाते हैं, किसी भी युनिवर्सिटी, कि किसी भी कॉलिज या किसी भी कोर्स के बारे में, आप एडमिशन ले चाते हैं किसी भी कोर्स में, आप कुछ जानना चाते हैं उसके बारे में, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने लिंक दिया है, लिंक पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, एक फॉर्म आएगा, वहीं जो box है उसके अंदर अपने query को आप type करें और भेज दें हमें हम आपसे personally contact जरूर करेंगे और आपके हर तरह के सवालों के जवाब हम आपको जरूर देंगे दोस्तो कोई भी student अगर LLB करना चाहता है LLB करने के लिए हाला कि उसके पास बहुत सारे options होते हैं तीन साल की locker लीजे या पांस साल की locker लीजे आप advocate आप मतलब वकील बन जाएंगे आप अच्छे lawyer बन जाएंगे depend करता है practice आप कैसे कर रहे हैं LLB करने से पहले अगर आपकी family में कोई भी एगर advocate साहब है आपकी family से हो आपके जानकारी में हो रिश्यदार में हो या आपको कोई friend हो तो बहुत अच्छी बात है आपको कहीं न कहीं से exposure मिलना शुरू से ही शुरू हो जाएगा आप practically चीजे जानना शुरू कर देंगे पर उनका क्या जिनके पास कोई भी वकील आजपास जानकार नहीं है मदद करने के लिए कोई helping hand नहीं है तो उन सब की help करने के लिए हमारे जैसे जो platforms होते हैं जहां आपको from the very first day आपकी internship या फिर्मान लेजे practice कराई जाती है आप admission लेते हैं हमसे आप contact करते हैं within three year, five year जो भी आपका law होगा उसमें आपको training देते हैं बताते हैं court में कैसे खड़े होते हैं और साथ में किस तरह से cases को लड़ा जाता है LLB करने के क्या फायदे हैं साथ में LLB कैसे की जाती है duration क्या है, fees क्या है, अच्छी universities कौन-कौन सी है सरकारी से admission लें या फिर private universities या colleges में admission लें ऐसे कई सारे आपके दिल में सवाल आते हैं और साथ में ये भी सवाल आता है कि आप LLB करने के बाद में अपने practice शुरू कैसे करेंगे criminal में practice करेंगे, civil प्रेक्टिस करेंगे, matrimonial में आप जाएंगे या फिर check bouncing cases भी बहुत सारे वकील, individual लड़ते हैं ऐसे बहुत सारे अलग-अलग sectors आपके बन जाते हैं criminal practice का एक अलग ही मज़ा होता है, अलग ही रुतबा होता है जब कोई वकील बनता है तो उसकी समाज में जो respect होती है, dignity बहुत high हो जाती है और अपने आप में अच्छा feel होता है, तो मैं बहुत कुछ आप से discuss करने वाला हूँ आज अपने इस वीडियो में खास करके, उन सभी वकील भाईयों के लिए या फिर उन सभी experience के लिए जो अभी LLB में admission लेना चाते हैं और from the very first day, मतलब पहले ही दिन से practice करना चाते हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत काम का है, ज़्यादा कुछ जानने के लिए दोस्तों बने रही है हमारे इस वीडियो के साथ नमस्का दोस्तों, फिर एक बार आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूँ अपने इस YouTube चैनल पर, जिसका नाम है Counseling India और मेरा नाम है विरिंदवर्मा जैसा आप सभी जानते हैं, हम देश-विदेश की universities, colleges, उनके courses को explore and review करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाते हैं दोस्तों जब भी कोई student चाता है LLB करना, जब भी आप admission लेना चाते हैं आप खुद चाते हैं LLB करना या आपकी family चाती है कि आपको law करवाएं साथ में ही आपको advocate बनाएं और फिर आप प्रेशेतर में बहुत नाम कमाएं उसके लिए सबसे पहली शुरुवात आप कैसे करेंगे आपने माली जी बारवी पास की है फिर चाहें किसी भी recognize board से पास की है recognize board होना चाहिए हाला कि solution तो 10 वी के बाद diploma जो students 3 साल का करते हैं वो भी एक solution आपके पास हाला की होता है जब आप 5 साल की LLB करना चाहते हैं 5 साल की LLB करने के लिए बारवी आप पास हो या अपने डिप्लोमा क्या है दरस्वी के बाद तो आप LLB कर सकते हैं 5 साल की 5 साल का tenure होता है semester wise exams होते हैं किसी भी university किसी भी college में आप जब admission लेते हैं admission लेने के बाद आप कानून की पढ़ाई करना शुरू कर देते हैं कानून की पढ़ाई के साथ साथ ही अगर आपको कोई helping hand मिल जाए आपके घर परिवार में रिष्टदारी में आपके दो सरकल में कहीं भी अगर कोई वकील सहाब है तो बहुत अच्छी बात है पहले ही दिन से आपको वो practical चीज़े देखना और समझना आपको आसान हो जाता है पर उनके लिए क्या जितने भी students हैं जिन्होंने अभी admission लिया या फिर अभी law complete कर ली पर उनके साथ कोई helping hand नहीं सखाने वाला नहीं है तो हम जैसी जो firms होती हैं वो सभी पहले ही दिन से आपको practically चीज़ों का घ्यान देना शुरू कर देते हैं पहले ही दिन से आपको बताते हैं court में कैसे कड़े होना है court में कैसे काम करना है criminal cases को आप कैसे लेंगे या civil cases को आप कैसे लेंगे हाला कि हमारे पास maximum जो internship करते हैं वो सभी criminal practice के लिए ही maximum आते हैं उसके लिए आपने जैसे ही admission लिया अपनी classes attend करते रहें थोड़ा time आप दीजिए और साथ में court का जो कामकाज होते हैं उन्हें आप समझगे क्योंकि आगे जाकर जब आप अपनी वकालत complete कर लेंगे तीन साल के LLB करें या आप पांस साल के LLB करें complete करने के बाद में जब आप देखते हैं practically चीज़ आपके सामने आती है तो कई बार वो आपके लिए आसान नहीं होता वही हम लोग आपको सिकते हैं अगर आप 5 साल के LLB करना चाहते हैं आपने 12 पास की है कि CB Recognize Boards से या फिर आपने 10 वी के बाद डिप्लोमा किया है तो आप कर सकते हैं या फिर तीन साल की LLB आप करना चाहते हैं आपने graduation complete की है या फिर आपने master's complete की है और मान लीजिए कि graduation में आपके 45% marks नहीं है क्योंकि LLB करने के लिए 45% marks minimum होने ही चाहिए वरना आप LLB करना ही पहोगे अब मान लीजिए आपके graduation में 45% marks नहीं है पर आपके master's में 55, 60 या 60 से अबव marks है तो आप LLB में admission बिलकुल ले सकते हैं ऐसी कोई problem नहीं है निसंकोच आप admission ले पाएंगे बहुत सारी universities entrance based admission देती हैं और बहुत सारी universities direct admission भी देती हैं आप कोशिश करें पहले कि कि किसी भी सरकारी university में आपका admission हो जाए entrance या किसी भी तरीके से हो और अगर नहीं होता है आपका admission NLU जैसी बड़ी-बड़ी संस्ता हैं बड़े-बड़े मतलब colleges हैं आप वहाँ भी admission ले सकते हैं IP में admission ले सकते हैं DU में admission ले सकते हैं पिर जो भी आपकी state university आप वहाँ admission ले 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 आपका admission वहाँ पर ना हो तो आप क्या कर सकते हैं फिर आप private universities का रुख कर सकते हैं private universities में आप admission लेना चाहते हैं तो वहाँ पर direct आपका admission हो जाएगा direct admission होने के बाद में classes आप attend कीजी classes जो भी आप attend करते हैं mood court में कैसे आप practically चीज़ों को सीखते हैं क्योंकि दोस्तों मैंने आपको कई बार आपको बताया है जितने भी practical courses होते हैं उन सभी में exposure का मिलना बहुत ज़रूरी है exposure in the sense की बार बार court जाना, court जाना, clients की file को पढ़ना, cases को पढ़ना, case study करना, साथ में ही जो अलग-अलग cases से related, अलग-अलग acts होते हैं, मान लीजिए कोई भी आपने देखा कोई sexual offense है, छोटे बच्चे के साथ है तो आप box दो आता है, आपने NDPS जैसे मादक पदारतों के मामले देखे होंगे, नशीले पदारतों के जो मामले बनते हैं आपने murder cases देखे होंगे, बहुत सारे अलग-अलग तरह के cases होते हैं डिपेंड करता है किसमें आप practice करने वाले हो criminal practice रवाब करते हैं, तो criminal practice में बहुत ज़दा एक पेचीदा तरीके से आपको अपनी study करनी पड़ती है साथ में ही आपका रुजहान देखना बहुत जरूरी है, आपकी side जाना चाते है आपने admission ले लिया, admission लेने के बाद fees की बात करें fees सरकारी universities में कम होती है, बट वहाँ पर भी fees देखें तो 20,000 पी से लेकर लगवग 50,000 के बीच में per year की fees हो सकती है बट किसी भी private university में अगर आपने admission लिया, तो आपकी वहाँ की fees शुनवाती जो fees है पहले साल से, वह भी 40,000 पी से लेकर एक लाग तक per year की हो सकती है, as per the university कौन सी university में आप admission ले रहे हैं, यह सब उस पर depend करता है और साथ में ही आप जानना चाते हैं कौन सी अच्छी universities है, कहां से आप law कर रहे हैं compare करना चाते हैं किसी भी university को, तो comment box में अपने सवाल पूछना हम आपको उसका भी reply आपको जरूर कर देंगे अब दोस्तों बात क्या आती है, कि आपने fees भी जमा कर दिया, आपने admission भी ले लिया, अब आती है, आप classes का number classes आप लगाएं, जो भी college में पढ़ाया जा रहा है, बहुत अच्छी बात है, पर जहां आपका रुजान हो उस side जो पढ़ने की चीज़े हैं, जो उससे related acts हैं, उन्हें भी आप पढ़ी, हाला कि जिनके under भी आप सीख रहे हैं, जिनके under भी आप practice कर रहे हैं, महाँ पर जब आप cases में खड़े होंगे, तो आपको चीज़े अपने आप जाननी शुरू हो जाएंगी, अपने आप ची से ही भी जाते हैं, और बहुत मुश्किल हो जाता है घर के खर्चों को भी पूरा करना, इवन आना जाना, जब भी आप किसी court आएंगे जाएंगे, आपके खर्चे होते हैं, खर्चे होते हैं, तो cover कैसे होगे, cover तब ही होगे, जब आपके senior ने आपको कुछ काम दिया होग या फिर आपके personal link से कुछ cases आए तो बहतर है जैसे ही आप admission ले पहले ही दिन से अपने उस तैयारी को शुरू कर दें जैसा मैंने आपको बताया इसमें हम आपकी मदद जरूर कर सकते हैं हाला कि हम दिल्ली बेस्ट हैं दिल्ली में आपकी मदद अच्छे से कर पाएंगे दूसरे स्टेट में आपकी आसे मदद नहीं कर पाएंगे दिल्ली में आपको बता सकते हैं चीज़े कैसे आपकी चलती है अब एक बात और आप जाने हैं आपने अभी law की law complete आपकी हो गई जो बार है वहाँ जाकर आप registration कर वा लेंगे किसी भी court को आप जोइन कर लेंगे court को जोइन करने के बाद जो आपको license मिला provisional license वो दो साल के लिए valid है इसलिए valid है क्योंकि अभी आपको AB आपको AB का exam देना होगा AB का आप exam देंगे उसके लिए forms अक्सर निकलते रहते हैं ज इतना भी जादा easy नहीं है थोड़ा सा पढ़कर आए है तो आपको easily crack करने में जादा परिशानी नहीं होगी आप easily उसे pass कर पाएंगे कि उसमें सिर्फ qualifying exam होता है ऐसे कोई marks नहीं आते हैं अब जैसे ही उस exam को pass कर लेते हैं तो मिलता है आपको permanent license permanent license मिलने के बाद में जो भी आपने court join किया है आप आगे high court चले जाएए supreme court तक आप जा सकते हैं जाकर join कर सकते हैं कैसी practice आप करते हैं एक वकील साहब जो case को लड़ते हैं criminal cases अगर आप लड़ रहे हो बहुत तरह के challenges आपके सामने आएंगे और बहुत तरह के challenges को आपको tackle कर ना होगा बकू भी ताकि आपके client को आप नियाए दिलवा सको और उसका case बहुत अच्छे से लड़ सको दोस्तों जब तक आपकी वकालत है जब तक आप इस वकालत के पेशे में हैं मैं आप सभी को बता दूँ ये बहुत dignity job है मतलब कि you are the officers of the court मतलब कि आपके पास जिम्म जिम्मिदारी भरा एक पेशा है ये जिम्मिदारी से काम करना होता है ऐसा है नहीं बस आपने case लिया और ऐसा ही चलने दिया से कुछ पैसे के लिए ऐसा नहीं होना चाहिए जिम्मिदारी निभानी चाहिए जिम्मिदारी से case को लड़ना चाहिए जितना अच्छे से case को प सिर्फ आपकी जर्णी है यह जो आपके वकालत फील्ड में आपको मिली है, काले कोट की आप रिस्पेक्ट करें, जो आप काले कोट मिला है, और पूरी डिगनिटी से अपनी इंटरंशिप को, पूरी डिगनिटी से अपने जो एक्सपोजर दिया है आपके सीनियर्स ने, और LLU में admission लेने के related या फिर कोई भी जानकारी आप चाते हैं law के related या कोई भी आप जानकारी चाते हैं कैसे court प्रजेंट होते हैं ऐसे बहुत सारे मामले होते हैं आप comment box में सवाल पूछें या जैसे मैंने आपको बताया कि form feel आप बहाँ पे करें ताकि वो भी अपने आपको जानकार बना सके बहुत बहुत शुक्यादों जिन्देवाद हमारी इस फीडियो के साथ बने दने के दूए